यहाँ पे कटिया का मेरे पास setup है यह दीखिए कट इसके crack फाइल और मैंने double क्लिक किया और जैसे है डबल गया किया यहाहाँ पे setup नाम का एक file है तो हम setup file पर황 करेंके setup file पर double click करते हैं तो यह देखिए जैशे double click किया तो यह वाली window हमाले सामने open हो जाएगी कटिया एक बहुत ही बड़ा software है इसलिए इससे बहुत ही time लगता है install होने में तो आपको वीडियो पॉस्ट करके कि जल्दी जल्दी में समझा दूंगा किस तरह से कटिया का setup install करते हैं यह देखिए कटिया इंस्ट् wijo एब फ्याइव यह देखिए इसके बाद अब कटिया का setup install होनाski शार्ट हो जाएगा यह दिखिए यहापे हमें next प्ले क्लिक करना है दो चलो क्लिक करते हैंक में तो चलू आगे बढ़ते हैं इसके बाद हम ये एस फिर से एक बार नेगstone क्लिक करेंगे तो यह देखे फिर से बार में वही उद आगे तो यह देखे यहाँ पर हम से नेक्स इसके बाद यह देखें यहाँ भी हमें next करना है इसके बाद next इसके बाद यह checkbox है उसको click करके next फिर से एक बार next next यह checkbox select करना है और next यह देखें यह बहुत सारे license है यहाँ पर हमें इससे install करना है अभी तो हमने installation हमारा procedure अब है start हो गया तो यहाँ पे आपको हमारा इंस्टॉलेशन का प्रोग्रेस दिखा रहा है यहाँ पे 1% कंप्लेट हो गया है यह तो परसेंट अब यहाँ से मैं वीडियो पॉज किया और यह देखें यहाँ पे 29% जैसे आप इंस्टॉल करते आगया गए जाओगे तो आपका विंडो का जो फोटो है जो बैनर सरफा फोटो है वो चेंज होता जाएगा तो यह देखें एक और बार यह बियाए डबलु कार का यह आ गया है इसके बाद पुलज करेंगे इसको करें डुस को समय हमारा 100 percent कोंपलीट हो गया है तो अब यहां से हम जो उपर वाली विंडोर है उसके वालिजा है उसके बाद गठाइड इसके बाद फीनिश करेंगे यहाँ से तो यह देखिए हमारा कटिया का इन्यूिया आइकोन डेक्स्ट टॉप पना चाइए अब हम इसको ओम कर से डबलऄ क्लिक करते तो यह उपन हो जाएंगा अबी तो यह देखिए हमारे कटिया तो रिशा Bennett- उपर नहीं हो रहा कियो कि हमने यहाँ पर आभी क्रेक 될 कीम नहीं डाले हमारे फाइल को यहाँ पे लाके हमें रकना है तो कहां पर हमको कॉपीपेस्ट करके रकना है यह मैं आपको बाता तो यह से हम allowance करेंगे यह पहुत सारे license है इसमें हमें आगे जाके यह चुटी टू आला license select करना है तो चलो हम यह से आगे जाता है इसको close करते हैं एक बार ओके इसको हमें okay करके close कर देंगे एक बार और हम फिर से हमारे setup प्राइल में जाते है तो यह रहा हमारा crack तो हम 32 beats का crack open करेंगे और जो उपर वाले फाइल है उसको हम copy करेंगे तो यह हमने copy की और नीचे वाले फाइल है यहाँ पर हमें location दिया है कहाँ पर जाके paste कर रहा है तो यह देखिए यहाँ पर लिखा है हमने c c में program file उसके सामने डेसल लिखाए तो हम वहाँ पर जाते हैं यह देखिए यहाँ मैंने highlight किया सी सी में program file नामका फोल्डर है उसके में अंदल डेसल तो चलो हम उस file folder में जाते हैं तो हम गए सी program file trio system इसके बाद हमने यह यह पर paste किया अ GET track C छलो देखते हैं एक बार फिर से हमने वाही पेस्ट किया है क्या तो हमने फिर से एक बाद उसको कॉपी किया तो यह देखिए हमें उसके आगे भी जाना है अभी तो यह देखो इसके बाद इंसे इसको कट करने वाधि है क्या है मधी तो यहां पर हमें क्लिक करते है इसके बाद क्या है तो बीन करते हैं यह देखे बिन फोल्टर वेक्श्ट Sharpe अब हकी करना है और पुराने वाली फाइल है उससे रिप्लेस करना है तो यह देकर हमने यहाँ पेश्ट किया भी चल पेश्ट करते है 잠är teams क् dauрос यहाँ पेश्ट किया तो यह देखे यहाँ फोल्डर है तो हमें एक हागे मूँ एंड रिप्लेस पे क्लिक किया हमने हमारी फाइल यहाँ पर आ गई यहाँ पर कोई आपको रिनेम नहीं करना है फाइल जैसी थी वह इसी ही रखनी इसके बाद फिर से हम कटिया को ओपन करते हैं अब यहाँ हमें हमें लाइसन सेलेट करना होगा उसके बाद ही हमारा कटिया स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आपको बता दूँगा हमें license HD2 वाला ही select करना है तो यह देखे हमारा कटिया वाला अभी install हो गया तो open भी हो गया है properly तो हम यहापे आप यह license की window आ जाएगे यह देखे हमारी license window आ जाएगे यह automatic आती है तो यहापे हमें scroll down करके HD2 वाला license select करना है चलो scroll down करते है यह बहुत सारे license है जिसका यूज हाद डिफरेंट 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 होता है लेकिन यहापे हमें यह देखे हमारे window अभी visible हो गई है तो हम नीच आ थे तो यह देखे है HD2 कटिया hybrid वाला तो इस पर हमें click किया कटिया hybrid design to configuration local यह वाला हमने select किया ओके ओके और एक बार हम अब यह कटिया को close करेंगे और फिर से एक बार open करेंगे तो हमारा कटिया स्टार्ट हो जाएगा प्रॉपरली तो चलो एक बार close किया और फिर से एक बार open करते है कि यह देखिए एक टिया open हो रहा है भी चलो हम अब यहां पर आपको एक पाइक पार्ट ड्रॉपर करके दिखाता हो तो स्टार्ट कि अच्छे बाद में एक mechanical design पार्ट डिजाइन कि यहां पर में एक plane से लेट करता हो इसके बाद हम यहां पर एक ड्रॉपर करेंगे एक rectangle ड्रॉपर करते हैं चलो यह देखिए बाद में आपको pad करके दिखाता हूं यह देखिए pad 20 ओके करेंगे यह देखिए हमारा पार्ट टायार हो गया तो अभी कटिया इंस्टाल हो गया है इस तरह कटिया का आप इंस्टाल करते इसके बाद में आपको यह कटिया